भी हम लोगों ने चिन्हित कर लिए हैं अपराधी। अपराधियों का नाम आ गया है और जल्दी से जल्दी उनकी गिरफ्तारी करके आभूषित किया जाएगा।
नमस्कार, आप Livecities देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ रोहित वर्मा। Patna में Nilesh Mukhiya शूटआउट मामले में Patna Police को एक अहम सुराग मिले। देखिए, इस मामले में Patna Police ने खुलासे भी किए हैं, हर एक चीज को हम आपको बताएंगे, मगर उससे पहले आप ये जान लीजिए कि वो शूटर्स जिसकी तलाश Patna Police को है, जो शूटर्स इस मामले में संलिप्त थे, जो काफी लंबे समय से फरार चल रहे हैं, उनके नाम भी Patna Police ने जान लिए हैं। उनके लिए छापेमारियां Patna के विभिन्न इलाकों में, Patna के अगल-बगल क्षेत्रों में भी जारी है। सुनने में यह भी आया है कि मोकामा में भी छापेमारियां चल रही है। वो शूटर्स मोकामा के रहने वाले हैं, ऐसी भी खबरें आ रही हैं। मगर सूत्रों की माने तो जल्द ही इस मामले का उद्भेदन होगा। मगर देखिए, Patna के सेंट्रल एसपी वैभव शर्मा ने साफ-साफ इस बात की जानकारी दी है कि जल्द इस मामले का उद्भेदन होगा, खुलासा होगा और वहीं इस मामले में उन लोगों के नाम भी जो है वो सामने आ गए। जल्द ही एक दो दिन के अंदर Police उनको उठाएगी। उठाने के बाद उनको इंटरोगेट किया जाएगा। इंटरोगेशन के बाद जो है वो खुलासे करेंगे कि आखिर क्यों Nilesh Mukhiya को उन लोगों ने ठोका, क्यों उनको ढेर किया गया। Nilesh Mukhiya की बात माने तो Nilesh Mukhiya अभी दिल्ली एम्स में भर्ती है, दिल्ली एम्स में उनका इलाज चल रहा है। Patna में अच्छी इलाज नहीं होने के कारण उनको दिल्ली एम्स रेफर किया गया। कल ही वो दिल्ली एम्स के लिए गए और अभी भी उनकी हालत जो है वो नाजुक बनी हुई है। Patna के सेंट्रल एसपी वैभव शर्मा साफ-साफ कह रहे हैं, क्या कुछ कह रहे हैं, सबसे पहले आप उस क्लिप को देखिए।
भी हम लोगों ने चिन्हित कर लिए हैं अपराधी। अपराधियों का नाम आ गया है और जल्दी से जल्दी उनकी गिरफ्तारी करके आभूषित किया जाएगा।
तो आपने सुना Patna के सेंट्रल एसपी वैभव शर्मा को, जिन्होंने साफ-साफ कहा है कि नाम के साथ-साथ उनकी पहचान हो चुकी है, जल्दी इस मामले को पूरा सुलझा लिया जाएगा। सीसीटीवी जी भी इस मामले में वायरल हुआ था, kurji मोड़ के पास ये पूरी घटना घटी थी। जो सीसीटीवी आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख पा रहे हैं, इस सीसीटीवी में जितने भी शूटर्स हैं इनके नाम Patna Police के लिस्ट में शामिल हो चुके हैं। यानी जो लिस्ट तैयार है, जिनको उठाना है, उस लिस्ट में Patna Police ने इन लोगों के नाम जो है वो लिख लिए हैं। बस इंतजार है तो खुलासे होने के। और खबर ये भी है कि Nilesh Mukhiya को ठोकने के लिए बाकायदा सुपारी दी गई। सुपारी किसने दिया, ये खुलासा होगा। मगर सूत्रों की माने तो सुपारी ली गई। सुपारी लेने वाले शूटर्स हैं और शूटर्स जब उठेंगे तो कई राज खोलेंगे। Patna के सेंट्रल एसपी क्या कुछ कह रहे थे वो आपने सुना है, मगर सूत्रों के अनुसार अगर हम बात करें तो इन लोगों ने सुपारी लेकर Nilesh Mukhiya को ठोका है। कई बातें सामने आ रही थी। Nilesh Mukhiya के भाई सुरेश राय के अनुसार नामजद तीन लोगों को किया गया था और पांच शूटर्स इस मामले में संलिप्त थे। खबर यह थी कि करीबन महीनों से रेकी करने के बाद इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया। Nilesh Mukhiya अपने कार्यालय से निकलते हैं तो उनको शूटर्स, जो हथियारबंद शूटर्स खड़े होते हैं, वो बीच सड़क पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाने लगते हैं। सात से आठ गोली जाकर लगती है, गर्दन से लेकर उनके पूरे शरीर में गोली ही गोली नजर आती है। अब Patna Police जल्द ही उन लोगों को उठाएगी। सुपारी किलर्स हैं, कौन है, ये सब पता चलेगा। जब Police उनसे पूछताछ करेगी तो खुलासे करेंगे क्या आखिर इस साजिश के पीछे किसका हाथ है, पर्दे के पीछे कौन है, सब जानेंगे। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक Livecities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द Livecities को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।